Hello, good morning everyone. मैं मिसेस अन्नू रॉय आप सभी का competition Community के इस मोबाइल कोर्स में स्वागत करती हूँ। अब तक हमने छत्तीसगढ़ी भाषा में लोक साहित्य का वर्गीकरण पढ़ना शुरू किया है। छत्तीसगढ़ लोक साहित्य जिसके अंतर्गत मैंने आपको बताया है कि लोक अर्थात किसी विस्तृत समूह पर फैली हुई समूची जनता, उसके मन के सारे भाव जो वह प्रस्तुत करता है, उसे साहित्य के तौर पर अगर हम प्रस्तुतिकरण करते हैं जिससे उसके जनजीवन के यथार्थ का वर्णन देखने को मिलता है, तो कला और संस्कृति के अनुसार छत्तीसगढ़ लोक साहित्य को पांच वर्ग में बांटा गया था। सबसे पहले मैंने आपको बताया था लोकगीत, उसी लोकगीत से प्रभावित लोक नृत्य, फिर मैंने आपको बताई थी लोक गाथाएं। आज हम चर्चा करते हैं इसके अगले पक्ष की ओर, जिसमें सबसे पहले मैंने आपको बताया था लोकगीत के बारे में। ठीक है, तो अब तक हम क्या पढ़ चुके हैं इसको जानने की कोशिश करते हैं। अब तक हमने वर्गीकरण में सबसे पहले पढ़ी थी लोकगीत के विषय में। ठीक है, दूसरा हमने पढ़ा था लोक नृत्य के विषय में। ठीक है, और हमने इसके बाद पढ़ा था लोक गाथा के विषय में। ठीक है, आज इसका अगला पक्ष पढ़ते हैं जो है लोक कथा। ठीक है, तो फिर गाथा और कथा में क्या अंतर है? गाथा किसी चरित्र प्रधान व्यक्ति के संपूर्ण जीवन का ब्यौरा होता है, जिसका नायक जीवन को प्रभावित करने वाला होता है, जो एक गाथाकार के द्वारा तीन से पाँच दिन के भीतर बिना किसी त्रुटि के कंठबद्ध तरीके से हर एक भाव को प्रस्तुत करता है। यह गाथाएं प्रेम प्रधान भी हैं, वीरता से संबंधित भी हैं, धार्मिक और पौराणिक भी हैं। यह गाथा केवल अपने अंचल तक ही सीमित नहीं रहा, बल्कि इस गाथा ने दूरस्थ स्थान में सुनाई जाने वाली गाथाओं को भी समावेशित किया, जिसमें ढोला मारू की गाथा भी सुनने को मिलती है। लोरिक चंदा हो, सरबन हो, इसी प्रकार यदि हम देखें सरबन यानी कि श्रवण की गाथा या किसी भी तरह की गाथाएं होती। लेकिन अगर हम लोक कथा की बात करें तो लोक कथा क्या होती है? मनुष्य जो विचारशील मानव है, विचारशील मानव है, उसके कल्पनाशील कि मनुष्य हमेशा कुछ न कुछ विचार करते रहता है और कल्पना जाल में गोते खाते रहता है। तो विचारशील मानव के कल्पनाशील मस्तिष्क में प्रारंभिक समय से ही, जब मनुष्य का जन्म हुआ उसके समय से पहले से ही जीवन के इस यथार्थ और सच्चाई से दूर एक ऐसा विचित्रपूर्ण एक काल्पनिक लोक और संसार की सृष्टि देखने को मिलती है, जिसमें सांसारिक मनुष्य ने उड़ान भरी है। यानी कि जीवन का जो सच है, जीवन की जो सच्चाई है, उन सभी चीज़ों से हटकर मनुष्य ने एक ऐसी कल्पना की उड़ान भरी है जिसमें एक विचित्र हाव भाव और परिवेश को, कल्पना और विचारों को प्रस्तुत किया है। मानवीय कला है यह जो कहानी है, मानवीय कला मानी जा सकती है, क्योंकि यह मनुष्य की कल्पना और मनुष्य की भावों पर आधारित होती है। यह मानवीय कला जो लेखन से पहले ही जन्म ले चुकी थी, लेखन के आविष्कार से पहले ही यह कथा के रूप से मुखाग्र यानी कि मौखिक स्वरूप में, वाचिक रूप में पीढ़ियों से हमें प्रदान की गई थी। हम जब छोटे थे तो हम अपने दादा दादी के यहाँ और नाना नानी के यहाँ जाना चाहते थे। क्यों? क्योंकि गर्मियों में जब हम उनके यहाँ जाते थे तो उनके द्वारा कहानियाँ जो है वो सुनाई जाती थी। कुल मिलाकर बात करें तो लेखन के आविष्कार से पहले सत्रहवीं शताब्दी से पूर्व मानवीय मस्तिष्क ने एक विचित्रपूर्ण या एक ऐसी कल्पना जाल वाले एक अनुभव को कथा रूप देने की शुरुआत जो है वो कर ली थी। इस कहानियों के माध्यम से जहाँ केवल न केवल मनोरंजन रहा, बल्कि कभी-कभी स्पष्ट जीवन के दर्शन भी देखने को मिलते हैं। छत्तीसगढ़ के अंतर भी लोक कथाओं का पर्याप्त और विशाल भंडार देखने को मिलता है। इतिहास इसके प्राचीन गवाह हैं कि ऐतिहासिक रूप से भी छत्तीसगढ़ के अंदर कहानियों का उद्भव, इसका प्रचलन, इसका प्रभाव देखने को मिलता था। लोक कथाएँ छत्तीसगढ़ में मौखिक परंपरा में रही। एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक यह लोक कथाएँ जो है वो हस्तांतरित की जाती थी। परंपराओं में, संस्कारों में, परिवारों में, समाज में जो भी लोक कथाएँ थी, न केवल मनोरंजन थी बल्कि इससे ज्ञान प्राप्ति का भी प्रभाव देखने को मिलता है। प्राचीन काल से चली आ रही परंपरा जिसने एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी के चलने के बाद अपने पूर्व रूप में जो उसका प्रभाव था वर्तमान समय में भी बनाकर रखा गया है। इसीलिए तो आधुनिक काल में आकर जब छत्तीसगढ़ में लेखन का जन्म हुआ तब छत्तीसगढ़ के अंतर्गत भी सुनाई जाने वाली लोक गाथाओं को और लोक कथाओं को लिखित रूप दिया गया। इस तरह देखा जाए तो छत्तीसगढ़ के अंतर भी कहानी को सरल, सहज और लोक मानस तक पहुंचाने के लिए कहानियों का प्रभाव छत्तीसगढ़ में लोक कथाओं के नाम से माना जाता है।
जब से मनुष्य ने समाज में रहना शुरू किया है तो साहित्य में अमूल्य निधि के तौर पर इन लोक साहित्य में जहाँ गीत थे, नृत्य थे, गाथाएँ थी, कथाओं को भी लोक साहित्य में उन्होंने स्थान दिया, जिसमें युगों से पढ़ने वाले उस पर बाह्य प्रभाव के साथ धार्मिक, सांस्कृतिक सभी पक्ष को ध्यान में रखते हुए उसका स्वर जो है वो गूंजने लगा था। वास्तव में कहानियाँ का संबंध आदिकाल से, यानी कि प्रारंभिक अवस्थाओं से, जब मनुष्य ने समाज में, परिवार में रहना शुरू किया, संस्कृति और हर प्रकार के परिवेश में जब वो पलने बढ़ने लगे, तब इसका उद्भव माना जाता है। और मानव के मन में जो भी सुख दुख है, प्रेम है, श्रृंगार है, आंचलिक परिवेश हैं, घटनाएँ हैं, वीरता है, सभी प्रकार के भावों का उर्वरक की तरह, खाद की तरह प्रयोग करके यह कहानी विस्तृत होती गई, फलती और फूलने लगी, जिसमें कहीं न कहीं रहन सहन, रीति रिवाज, धार्मिकता, सांस्कारिकता, पूजा उपासना, हर प्रकार का स्थान जो है वो कहानियों में निर्धारित किया गया था। जो आवश्यकताओं और मूल्य को ध्यान में रखते हुए नएपन लिए हुए समाज में हमारे सामने प्रदान की जाने लगी। कहानी मनुष्य की अपूर्व जो एक शांति है, कहानी सुनने के बाद एक छोटा सा बच्चा किस तरह माँ की गोद में सो जाता है, कहानी सुनने के बाद क्यों हमारा मन बदल जाता है जब हम ऐसी कहानी सुनते हैं जिसमें बुरे का नतीजा बुरा होता है, जिसमें बुरे काम का नतीजा बुरा होता है, ऐसी कहानी को सुनकर हमें क्यों ज्ञान प्राप्त होता है? क्यों? क्योंकि कहानी केवल मनोरंजन नहीं होती, बल्कि मनोरंजन के साथ साथ यह समय का सदुपयोग, हमारे में अनुशासन और कहीं ना कहीं उच्च स्तर पर ज्ञान प्रदान करने वाला होता है। इस कहानी की तात्पर्य को देखा जाए तो मन के अभाव को, मन की भावना को अभिव्यक्त करने के लिए कहानियों के लिए कुछ विषयों का होना ज़रूरी है। यह कहानी विषय पर संबंधित होती है और विषय के अंतर्गत वो पूरा परिवेशित रूप में अपने आप को ढालती है। प्राप्त सामग्रियाँ जो कहानी के लिए होती हैं, जिसमें कथानक होता है, पात्र और चरित्र चित्रण होते हैं, जहाँ पर कहीं ना कहीं संवाद शैली का भी प्रयोग किया जाता है, देश काल या वातावरण होता है, इसका एक उपदेश या निष्कर्ष होता है। इन सभी के आधार पर उस कहानी का जो सार होता है वह प्रस्तुत किया जाता है। तो प्राप्त सामग्रियों के अनुसार कितने विषयों पर कहानी लिखी जा सकती है, तो ध्यान रखेंगे कि यह लोक कथाएं कभी सृष्टि पर आधारित होती हैं।
सृष्टि यानी प्राकृतिक तत्व पर आधारित होती हैं। छत्तीसगढ़ के अंदर भी सृष्टि पर आधारित कहानियां हैं, जैसे कि घसनीन और आसमान की कहानी है, ठीक है। इसी प्रकार आकाश और घसनीन की कहानी है, धरती और आकाश की कहानी है, और ये आपकी सृष्टि संबंधित कहानी मानी जाती है। देवी देवताओं की कहानियाँ, जो भी देवी और देवता है उनसे संबंधित कहानियाँ जो हैं वो प्रस्तुत की जाती हैं। देवी देवताओं की कहानियों में देखा जाए तो हम यहाँ पर देवी देवताओं से संबंधित कहानी जो है वो सुनते हैं। इसी संबंध में हम व्रत संबंधी कथा भी सुनते हैं, जैसे कि हल षष्ठी हो गया, सोलह सोमवार, संतोषी व्रत कथा हो गई, करवा चौथ हो गया, हरितालिका तीज हो गई। कुल मिलाकर नियम जो व्रत के संबंधी होते हैं उनका उल्लेख मिलता है। देवी देवताओं से संबंधित कि रामचंद्र जी और सीता के संबंध, कृष्ण और राधा गोपियों के संबंध से संबंधित कथाएं भी हमें इसमें सुनने को मिलती है, जो प्रसंग के तौर पर बताया जाता है। इस सृष्टि से संबंधित, देवी देवताओं से संबंधित, व्रत संबंधित संबंधित। अब यदि हम कहते हैं कि पुराण संबंधित, पुराणों में जो देवी देवताओं का उल्लेख है, पुराणों में के अनुसार जो महाभारती घटना में कृष्ण के द्वारा उपदेश दिया जाना हो या रामायण में रामचंद्र जी का जो जो प्रस्तुतिकरण हो, मर्यादा को संबोधित करना हो, कुल मिलाकर यहाँ पर पुराणों से संबंधित पौराणिक कथाएं जो देखने को मिलती है कि छत्तीसगढ़ की धर्मपरायण जनता को देवी देवताओं की कल्पना और जीवन में आश्रय किस प्रकार दिया जाना चाहिए, उनके मान प्रतिष्ठा में किसी प्रकार की कमी नहीं होनी चाहिए, उनके संबंध में बहुत सारी गाथाएं जो हैं कथाओं के माध्यम से प्रस्तुत की गई हैं, जो उनकी प्रेरणा स्रोत मानी जाती है। ठाकुर देवता जो ग्राम्य देवता माने जाते हैं, तो पुराणों के अनुसार कि प्रत्येक गांव में एक ग्राम्य देवता होते हैं जो उस ग्राम की रक्षा करते हैं और रात में वह पूरे गांव की परिक्रमा करते हैं और उसे मनाने के लिए साल में एक बार उनकी पूजा की जानी चाहिए। और इसी तरह शिव पार्वती से संबंधित छत्तीसगढ़ में अनेक कथाएं देखने को मिलती है। यहाँ तक कि उनके गौरव और यशगान का वर्णन जो है वो, वो पुराणों से संबंधित देवी देवताओं की गाथा में देखने को मिलती है। व्रत संबंधी कथा कहें जिसके अंतर्गत व्रत पर समझाए जाने वाले कथाओं के उसकी पारणा, उसके नियम कि छत्तीसगढ़ की स्त्रियां क्यों तीज का व्रत करें और किस तरह उसकी पारणा होती है, इन सब का कथा वाचन जो है वो किया जाता है। और विभिन्न अवसरों पर व्रत में होने वाली पूजन की सामग्री, पूजन की विधि, पूजन के नियम से लेकर पूजन के समाप्ति संपूर्ण ब्यौरा कथा के अनुसार यहाँ पर बताई जाती है। इसके अलावा हमेशा से मनोरंजन के साधन रहे हैं हमारे लिए पशु और पक्षी।
छत्तीसगढ़ राज्य ही नहीं बल्कि हिंदी में भी अगर आप देखें, विष्णु के पंचतंत्र की कथा देख लें या हम किसी भी कथाओं को देख लें, वहाँ पर हमेशा हमें मनोरंजन के तौर पर पशु पक्षी मिलते हैं। चाहे लोमड़ी की कथा हो, चाहे बगुला और सियार हो, हाथी और गीदड़ हो, चाहे बाघिन और छेरिया हो, कुल मिलाकर पशु पक्षी से संबंधित कथाएं जो हैं समाज में मनोरंजन के सबसे बड़े साधन बने हैं। मगरमच्छ और बंदर की दोस्ती वाली कथा हो, चाहे वह यहाँ पर कौवा और उसके सांप के की कथा हो, कुल मिलाकर इसके पश्चात अगर हम देखें तो कुछ सामाजिक कथाएं भी देखने को मिलती है। सामाजिक कथाएं जिसमें कहानी में हम समाज के अच्छे और बुरे के आदर्श को प्रस्तुत करते हैं कि किस तरह बुरा करने वाले व्यक्ति के साथ बुरा होता है, तो चाहे वो चुरकी मुर्की की कथा हो, तो यहाँ पर हमारे लिए सामाजिक कथाएं होती हैं। ठीक है, तो लोक कथाएं क्या होती हैं कि कथा का मतलब होता है कहानी। किसी कल्पना जाल में गोते लगाते हुए, किसी कल्पना जाल में डूबते हुए एक व्यक्ति अपने वैचारिक बुद्धि से, एक व्यक्ति जब अपने वैचारिक बुद्धि से कल्पना जाल में डूबता हुआ किसी विस्तृत लेख के माध्यम से या किसी विस्तृत भावनाओं को लेख के माध्यम से अगर वो लिख कर प्रस्तुत करता है तो आधुनिक समय में वह आपकी कहानी कहलाती। तो छत्तीसगढ़ के अंदर भी कहानी का जन्म माना जाता है, चाहे वह हीरू के कहानी हो, चाहे वो हमारे लिए सुरही गैया हो, या इसी प्रकार ढोला के कहानी, रामायण के कहानी जैसे घटनाक्रम छत्तीसगढ़ में हो। और इसी तरह हिंदी साहित्य में भी कहानी का जन्म था। आंचलिक कहानीकार होते हैं, इसी प्रकार कुछ कहानियाँ होती। तो कहानी क्या होती है? विचारशील मनुष्य के मस्तिष्क में उठने वाली कल्पना का ऐसा जाल जहाँ यथार्थ से परे कल्पना में ही वह अपने विचारों, मन की भावनाओं को एक सूत्र धागे में पिरोकर जब प्रस्तुत करता है, कहकर किसी के समक्ष, जिसका एक मनोरंजन के साथ साथ उद्देश्य भी पूर्ण हो, तो उसे कथा या कहानी कही जाती है। और छत्तीसगढ़ में भी छत्तीसगढ़ी कथाओं का उल्लेख सुनने को मिलता है। यहाँ छत्तीसगढ़ में सृष्टि पर आधारित कथाएं, घसनीन और आकाश, इसी तरह देवी देवताओं पर पुराणों से संबंधित कथाएं, इसी तरह व्रत संबंधी कथाएं, मनोरंजन हेतु पशु पक्षी से संबंधित कथाएं और अंत में समाज के अच्छे और बुरे आदर्श को प्रस्तुत करते हुए कथाओं का प्रमाण भी देखने को मिलता है। तो छत्तीसगढ़ के अंदर चाहे चुरकी मुर्की हो, कौवा और गौरैया, बावन के माया, बाघिन और छेरिया, चिरई और डार, हाथी और गीदड़, सधी रद्दा, बकरी और शेर, तिलमती चौरमती, इसी तरह हम कह सकते हैं कंजूस सेठ, शीत बसंत कह सकते हैं। ऐसे कहानियाँ भी छत्तीसगढ़ के अंदर सुनाई जाती है। और चूँकि यह एक ऐसी परंपरा है जो विचारों को मुखाग्र तरीके से, वर्तनी के प्रयोग से, कंठ ध्वनि से कहकर प्रस्तुत की जाती है, इसलिए इसे कथा कही जाती है, इसे कहानी कहा जाता है। जो कही जा रही है, सुनाई जा रही है, एक के द्वारा वाचिक प्रयोग से बोलकर दूसरे के द्वारा श्रव्य के माध्यम से उसे समझकर, तो इसे छत्तीसगढ़ी लोक कथा कहते हैं। अंत आता है छत्तीसगढ़ लोक साहित्य के वर्गीकरण में लोक नाट्य। तो लोक नाट्य क्या है? लोक नाट्य की बात करें तो छत्तीसगढ़ में लोक नाट्य की परंपरा सैकड़ों वर्ष पुरानी मानी जाती है। इसका प्रमाण है कि यह छत्तीसगढ़ संस्कृति की आत्मा है। लोक नाट्य में गीत होता है, संगीत होता है, नृत्य होता है, जिसे कथा सूत्र में धागे में पिरोकर प्रेरणादायी और सरस बनाकर मंच पर अभिनय के माध्यम से प्रस्तुत किया जाता है। छत्तीसगढ़ के अंतर्गत यदि हम लोक नाट्य की बात करें तो इन सब का अंतिम रूप है हमारे लिए लोक नाट्य। तो एक बार मैं इसे सरसरी निगाह से आपको समझाने की कोशिश करती हूँ कि किसी विस्तृत जन समूह में फैली हुई समूची जनता को कहा जाता है लोक। उस लोक जीवन को जीने वाले व्यक्तियों के मन में जो भी अच्छे भले बुरे भाव होते हैं, हर्ष, द्वेष, ज्ञानी, श्रृंगार, प्रेम, कसक, टीस, उन्माद, दुख, दर्द, हर एक भाव को यदि वह सुर लय ताल में बांधकर कंठ ध्वनि से उच्चारित करके गायन के माध्यम से प्रस्तुत करता है, जिसमें उसके मन के सारे भाव प्रभावित नजर आते हैं, तो उसे लोकगीत कहा जाता है। इस लोकगीत को गाते समय शारीरिक मुद्रा, भाव, लय, ताल, अभिनय, रूप सौंदर्य, इन सभी के माध्यम से यदि वह प्रस्तुत करता है तो वही गीत उस व्यक्ति के प्रस्तुतिकरण दृश्य के माध्यम से, जो श्रव्य गीत थे, अब दृश्य के माध्यम से लोक नृत्य कहलाते हैं। किसी चरित्र उदात्त प्रधान व्यक्ति के संपूर्ण जीवन की गाथाओं का यदि वह गाथाकार तीन से पाँच दिन के भीतर किसी सभा में, चौपाल में या सुनाए जाने वाली जगहों पर पीढ़ी दर पीढ़ी हमें प्रदान करता चला आता है, तो लोक गाथाकार के द्वारा सुनाई जाने वाली प्रसिद्ध व्यक्तित्व के संपूर्ण जीवन का ब्यौरा लोक गाथा कहलाती है। लेकिन कल्पना के जाल में गोते लगाते हुए यथार्थ और सच्चाई को छोड़कर एक विचित्र पूर्ण एक काल्पनिक जीवन की दुनिया के एक कहानी अगर हमारे सामने प्रस्तुत करता है तो लोक कथा कहलाती है। लेकिन ये सारी चीज़ें जहाँ पर गीत है, सुर लय ताल और कदमों की थिरकन नृत्य है, जिसमें किसी चरित्र प्रधान व्यक्ति के गाथा का वर्णन है, जिसमें कुछ कथाओं का उल्लेख है, अगर इन सभी को एक निश्चित मंच पर एक अभिनय करने वाले अभिनेता के द्वारा प्रस्तुतिकरण दिया जाता है, जो मंच पर अभिनय किया जाए, जिसमें कथोपकथन हो, संवाद शैली हो, जिसमें गायन हो, नृत्य हो, ताल हो, वाद्य यंत्र हो, एक रूपरेखा, एक वस्त्र भूषण हो, हर प्रकार के प्रभाव से जिसको एक मंच पर प्रस्तुतिकरण के द्वारा प्रस्तुत किया जाता है, जिसको दर्शक देखकर आनंद प्रस्तुत करते हैं, तो उसे नाट्य कहा जाता है, जिसे नाटक भी कहा जाता है। छत्तीसगढ़ में लोक नाट्य की परंपरा सैकड़ों वर्ष पुरानी मानी जाती है, चाहे वो सीता बेंगरा की गुफा हो या वो हम कह सकते हैं छत्तीसगढ़ जो है हमेशा से लोक नाट्य की परंपरा से प्रभावित रहा। यह लोक नाट्य जिसके सबसे प्राचीन परिवेश देखने को मिला है कि रामगढ़ की पहाड़ी में सीता बेंगरा की गुफा में जो एक नाट्यशाला की प्राप्ति हुई है, कहते हैं कि वो सबसे पहली नाट्यशाला छत्तीसगढ़ के अंदर प्राप्त हुई थी। दूसरी बात कि इस लोक नाट्य के हम प्रभाव देखें तो छत्तीसगढ़ में जो लोक नाट्य है वो महाराष्ट्र के तमाशा से प्रभावित माना जाता है, यानी कि अंतर्राज्यीय तमाशा मराठी के प्रभावित माने जाते हैं छत्तीसगढ़ का लोक नाट्य को। जब मराठा शासक आए थे तो उन मराठा शासकों के द्वारा अपने सैनिकों के मनोरंजन के लिए आयोजित किए जाने वाले तमाशा का प्रभाव छत्तीसगढ़ में नाट्य के नाम से प्रचलन में प्रभावित हुआ। तो छत्तीसगढ़ के अंतर यदि हम कहें तो छत्तीसगढ़ का लोक नाट्य क्या है कि छत्तीसगढ़ में लोक नाट्य की परंपरा सैकड़ों वर्ष पुरानी मानी जाती है। इसके अंतर्गत छत्तीसगढ़ की सांस्कृतिक आत्मा कह सकते हैं, जिसमें गीत है, संगीत है, नृत्य है, वेशभूषा है। इसे कथा सूत्र पिरोकर प्रेरणादायी तरीके से मंच पर अभिनय के द्वारा प्रस्तुत किया जाता है। इस लोकनाट्य में सबसे प्रमुख मानी जाती है नाचा को। नाचा जिसे छत्तीसगढ़ के अंतर्गत गम्मत भी कहा जाता है, इसका विशेष महत्व होता है। दुर्गा पूजा का आयोजन हो, जहाँ गणेश पूजा की आयोजन हो, बारात में लेकर जाना हो, या जहाँ पर मनोरंजन है तो रात्रिकालीन परिवेश में जाग कर उसका मनोरंजन करना, तो पूरी रात जाग कर जिसके मनोरंजन का प्रभाव देखने को मिलता है उसे नाचा या गम्मत कहा जाता है। प्रहसनात्मक शैली में, मतलब प्रहसन, हंसी मजाक, क्योंकि पहले के समय में इस गम्मत में पार्टिसिपेट करने वाले जितने भी कलाकार हुआ करते थे वह केवल पुरुष वर्ग हुआ करते थे। महिलाओं का मंच पर अभिनय प्रस्तुतिकरण करना उस समय माना नहीं जाता था, अच्छा नहीं माना जाता था। महिलाओं का मंच पर कार्य करना अच्छा माना नहीं जाता था। इसलिए संपूर्ण जो परिवेश थे उसमें कल पुरुष वर्ग थे और एक ऐसा वर्ग जिसकी कद काठी छोटी होती है, जिससे छत्तीसगढ़ी में बौना कहते हैं, उन्हें विशेष स्थान प्रहसन के लिए दिया जाता था, जिसे जोक्कड़ कहा जाता था। जब वह पुरुष स्त्री का स्वांग भरता था, यानी स्त्री की वेशभूषा में जब वो आता था, तो उसे परी की उपाधि जो है वो दी जाती थी। और राजा रानी की कथा हो, चाहे वो प्रेम प्रसंग उल्लेख हो, इन सब का आयोजन मंच पर लाइव टेलीकास्ट की तरह लोगों के सामने जो है वो दिखाया जाता था। हजारों लोग खुले आसमान के नीचे इसके आनंद रात भर जाग कर लिया करते थे। स्त्री अभिनय हो चाहे कुछ भी पक्ष हो वर्तमान समय में, परंतु प्राचीन समय में नहीं था। विवाह, मड़ई मेला, गणेशोत्सव, जवारा उत्सव, दुर्गोत्सव, खुशी के समय पर भी इस नाचा का आयोजन जो है वो किया जाता था। और नाचा छत्तीसगढ़ की मंडली फुड़हर हो, रायखेड़ा हो, तेंदुकोना हो, लाटाबोड़ हो, बेलसोंडा, अर्जुंदा, ये सारे जगह की नाचा पार्टी उस समय बहुत फेमस नाचा पार्टी मानी जाती थी। छत्तीसगढ़ की सबसे पहली नाचा पार्टी के बारे में आप छत्तीसगढ़ जीएस में पढ़ चुके हैं कि रवेली छत्तीसगढ़ की पहली नाचा पार्टी थी जिसका गठन 1928 में किया गया था। दाऊ दुलार सिंह मदरांजी के द्वारा इसकी जो है वो स्थापना की गई थी। इसलिए छत्तीसगढ़ में नाचा के भीष्म पितामह माने जाते हैं दाऊ दुलार सिंह मंदराजी। ठीक है, इसके संस्थापक दुलार सिंह मंदराजी के साथ में लालू राम, मदन लाल निषाद, जराठनाथ निर्मलक और प्रभु राम यादव इसके श्रेष्ठ कलाकारों की श्रेणी में गिने जाते थे। किसके? रवेली नाचा पार्टी की श्रेणी में। इससे पश्चात छत्तीसगढ़ में उड़िया से प्रभावित भतरा नाट का प्रभाव देखने को मिलता है। इसके अलावा चंदा लोरिक की प्रेम कथा को भी लोक नाट्य के नाम से यहाँ पर प्रस्तुतिकरण कराया गया था। और इस तरह देखा जाए तो भतरा जो उड़िया से प्रभावित है नाट और चंदा लोरिक की प्रेम कथा का वर्णन भी छत्तीसगढ़ में लोक नाट्य के नाम से माना जाता है। एक उपनिबंध है कारी निबंध। इस कारी निबंध का आचार्य रामचंद्र देशमुख के द्वारा, दाऊ दुला रामचंद्र देशमुख के द्वारा जो है उसे एक नाम दिया गया और वह नाम दिया गया था कारी, जो लोक नाट्य के नाम से प्रस्तुत किया जाता है। तो सोनहा बिहान, कारी, हरेली, लोरिक चंदा, नवा बिहान, गम्मतिहा जैसे भतरा नाट, ककसार जैसे तमाम प्रकार के लोक नाट्य है जो छत्तीसगढ़ के अंदर जो है वो निभाए जाते हैं। उस निबंध की अगर हम बात करें जिसका नाम है कारी, तो रामचंद्र देशमुख के द्वारा उसे लोक नाट्य का दर्जा दिया गया। मतलब लोक नाट्य, उस कारी निबंध का जो नाम था कारी, उस कारी को लोक नाट्य के नाम से प्रस्तुत किया गया।
विश्व में प्रथम नाट्यशाला का गौरव हमारे छत्तीसगढ़ राज्य को ही है। सरगुजा जिले में, जैसे कि मैंने आपको बताया, आप जीएस में पढ़ चुके हैं कि अंबिकापुर से 50 किलोमीटर की दूर रामगढ़ की पहाड़ी में एक तीसरी शताब्दी का एक जो नाट्यशाला का निर्माण किया गया था, जिसे 50 दर्शकों के बैठने की व्यवस्था मानी जाती है कि उस समय की गई थी। छत्तीसगढ़ में इस लोक कला संस्कृति को बहुत आगे ले जाने में एक व्यक्ति हैं जिसका नाम है दाऊ रामचंद्र देशमुख। तो लोक कला के मर्मज्ञ, छत्तीसगढ़ में लोक कला के मर्मज्ञ दाऊ रामचंद्र देशमुख, इन्हें छत्तीसगढ़ लोक कला का मर्मज्ञ कहा जाता है। और इसके पीछे रीज़न ये है कि इन्होंने 1971 में सबसे पहले 1971 में इन्होंने चंदा और लोरिक की प्रेम कथा को चंदैनी के गोंदा नामक लोक नाट्य के तौर पर मंच पर अभिनय के द्वारा प्रस्तुतिकरण कराया गया था। इसलिए इन्हें छत्तीसगढ़ में लोक कला के मर्मज्ञ की उपाधि दी गई कि मंच दिया इन्होंने छत्तीसगढ़ में। इससे पहले मंच दिया गया था दाऊ दुलार सिंह मंदरान जी के द्वारा पहली नाचा पार्टी रवेली का बना के, लेकिन छत्तीसगढ़ में लोक कला के मर्मज्ञ दाऊ रामचंद्र देशमुख के द्वारा उनके दिशा निर्देशन में 1971 में लोरिक चंदा की प्रेम कथा को चंदैनी के गोंदा नामक नाटक के तौर पर प्रस्तुत किया गया, जिसे सैकड़ों बार प्रदर्शित किया और लाखों लोगों ने उसके मनोरंजन का फायदा उठाया था। दूसरी बात, छत्तीसगढ़ में लोक कला के पुजारी, छत्तीसगढ़ में लोक कला के पुजारी, छत्तीसगढ़ लोक कला के पुजारी की संज्ञा दी गई है या उपाधि दी गई है, इसमें सफलतम प्रयोग करने के कारण इसका नाम है दाऊ महासिंह चंद्राकर। इन्हें छत्तीसगढ़ में लोक कला के पुजारी कहा जाता है क्योंकि इनके द्वारा सोनहा बिहान और लोरिक चंदा की प्रस्तुति का सफलतम इतिहास जो है वो रचा गया था। और इस तरह छत्तीसगढ़ के लोक साहित्य के वर्गीकरण को पांच वर्ग में बांटा गया। और लोक साहित्य के वर्गीकरण में पहला वर्ग है लोकगीत, दूसरा है लोक नृत्य, तीसरा है लोक गाथा, चौथी है लोक कथा और पांचवी है लोक नाट्य। ठीक है, इससे आपको विस्तृत तौर पर प्रश्न पूछे जाते हैं जीएस में, परंतु यदि कभी हिंदी के आपकी भाषा में छत्तीसगढ़ी में पूछा गया तो आप इसमें से प्रश्न बना सकते हैं कि छत्तीसगढ़ के लोकगीतों का वर्गीकरण कीजिए कहता है, तब यहाँ पर बता सकते हैं कि छत्तीसगढ़ के लोकगीतों को कुछ वर्गों में बांटा गया, जैसे संस्कार विषयक, ऋतुगत गीत, पर्व के गीत, ठीक है, बाल गीत और जातिगत गीत। इसी प्रकार छत्तीसगढ़ लोक नृत्य अगर पूछेगा कि लोक नृत्य क्या है तो ये जीएस का हिस्सा है, परंतु इसे हमने साहित्यिक तौर पर आपको समझाने का प्रयास किया। और इस तरह छत्तीसगढ़ साहित्य में लोक साहित्य का वर्गीकरण होता है समाप्त।
यहाँ से लोक साहित्य समाप्त नहीं हुआ, परंतु यह आधुनिकीकरण के परिवेश में बनता गया और कहीं ना कहीं छत्तीसगढ़ के लोक साहित्य में इसे लोक नाट्य से प्रभाव पड़ने लगा छत्तीसगढ़ रंगमंच का। अब तक मेरे द्वारा छत्तीसगढ़ी भाषा साहित्य के अंतर्गत जो छत्तीसगढ़ साहित्य का युग विभाजन, युग विभाजन के पश्चात आधुनिक काल के वर्गीकरण, छत्तीसगढ़ में साहित्य लेखन की शुरुआत, काव्य तथा गद्य लेखन, उसके अलावा लोक साहित्य के पड़ाव, गीत लेखन परंपरा, लोक साहित्य की विकास यात्रा के पश्चात आज मैंने आपको लोक साहित्य का वर्गीकरण जो है वो पूरा करके बताया। आने वाले वीडियो में इस लोक नाट्य के आधुनिक परिवेश, जिसमें हम जानेंगे रंगमंच, छत्तीसगढ़ सिनेमा, आकाशवाणी और दूरदर्शन और साथ में छत्तीसगढ़ पत्रकारिता, इसके विषय में मेरे साथ आप उनको लेकर पढ़ने लगेंगे। और इसी तरह मेरे साथ बने रहने के लिए आप सभी बच्चों को ढेर सारी शुभकामनाएं। आप सभी अपना ख्याल रखें, समय का सदुपयोग करें, पढ़ाई करते रहें। जो आने वाला समय है आपके लिए बहुत ही अच्छा हो। इन सारी शुभकामनाओं के साथ मेरे सभी बच्चों को God bless you and love you to all my बच्चा।